नमस्कार दोस्तों, आप सभी को नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस न्यू ईयर पर अगर मैं इंडियन इकोनॉमी की चर्चा नहीं करूं तो कैसे काम चलेगा। तो मेरा यहां पर मकसद है कि आपको 2021 में इंडियन इकोनॉमी किस तरह का परफॉर्मेंस रहा, inequality, पॉवर्टी, GDP, inflation, इन सारे चीज़ों के पर्सपेक्टिव से बातचीत करूं और आगे किस तरह से हम चीज़ों को देख सकते हैं वो हम थोड़ा सा एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी करते हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेंड करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए 2021 ये जो वर्ष बीता है 2021 का, जब इसकी शुरुआत हुई थी तो पॉलिसी मेकर्स और पीपल ने, जितने भी लोग हैं आप देखो, आ, कि, किसी ने भी प्रिडिक्ट नहीं किया था वो जो सेकेंड वेव आएगा मार्च और अप्रैल के बाद। आपने देखा जो जिस प्रकार से देश गुजरा था, तो हम सब सब समझ रहे थे कि उस पेंडेमिक से हम गुजर चुके हैं, पहला वेव के बाद अब धीरे धीरे खत्म हो गया है, भारत में तो अब कुछ हो ही नहीं सकता। तो एक बहुत बड़ा एरर था और उसी की वजह से आप देखिए तो जो सेकेंड वेव आया तो बाद में लोगों ने रियलाइज किया कि वो कितना भारी मिस्टेक था और इसी की वजह से अब यहां पर वापस से चर्चा हो रही है कि क्या जो 2021 में हुआ क्या वो फर्दर रिपीट हो सकता है अगेन 2022 में भी। ये एक सबसे बड़ा प्रश्न है। तो यहां पर अगर हम GDP को लेकर चर्चा करें, पहला क्वार्टर अप्रैल मई जून, तो उस समय उतना ज्यादा बैड पिक्चर नहीं देख रहा था। मैं आपको अगेन इस पर्टिकुलर ग्राफ में दिखाना चाहता हूं। जब हम GDP की बात करें ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हो कि जब हम इस साल का पहला क्वार्टर, मतलब इस साल मतलब जनवरी फरवरी और मार्च की बात करें तो जनवरी फरवरी मार्च मतलब फाइनेंशियल ईयर का क्वार्टर फोर होगा, राइट। ये क्वार्टर फोर यही हुआ जनवरी फरवरी मार्च, राइट। तो यहां पर 1.6% की ग्रोथ देखने को मिली थी इस पर्टिकुलर क्वार्टर में। तो कोई बहुत ज्यादा बुरा तो नहीं दिख रहा था, ठीक है चल रहा है, क्योंकि आपको याद होगा उसके पहले 24% की गिरावट हुई थी, 7.3% की, और दो क्वार्टर में लगातार अगर नेगेटिव रहता है तो ये रिसेशन में चले जाते हैं। तो रिसेशन में उठ, से उठने की यहां पर कोशिश की गई। तो ये जो पर्टिकुलर जो सिनेरियो दिखा पहला क्वार्टर, सेकंड क्वार्टर, फिर जो जुलाई अगस्त सितंबर, तो उसमें कहीं ना कहीं आपको रिकवरी देखने को मिली। कोई बहुत ज्यादा वी शेप्ड रिकवरी है हम ऐसा नहीं कह सकते। अब ऐसे आप देखोगे तो ये बहुत ज्यादा गिरावट था, इस तरह वी शेप दिख सकता है, लेकिन एक्चुअल टर्म में अगर आप देखोगे तो अभी भी हम पेंडेमिक के पहले जो सिचुएशन है, GDP है, वहां तक नहीं आ पाए हैं। तो ऐसा कहना कि हम सब कुछ अच्छा हो गया है, ये भी कहना गलत होगा। और इसका फर्दर जो प्रमाण है वो आपको आगे आने वाला हफ्ता, मतलब सेवेंथ ऑफ जनवरी को सरकार क्या करती है, हर साल पहला जो एडवांस एस्टिमेट है GDP का फुल फाइनेंशियल ईयर का, वो देने की कोशिश करती है। और ये जो चीजें आएंगी उससे हमें फर्दर समझ में आएगा कि किस तरह से आगे हमारा वर्ष जा सकता है। लेकिन यहां पर जो की कंसर्न है वो ये है कि जो कंज्यूमर डिमांड है क्या वो फर्दर कम हो जाएगा, क्या ओमिक्रॉन के आने की वजह से क्या फर्दर जो खतरा है वो बढ़ जाएगा। तो ये सारे डिस्कशन नए साल में भी रहने वाले हैं। लेकिन एक बात आप कह सकते हो कि जो प्रेजेंट गवर्नमेंट का एक प्रकार से जब वो आए थे, आपको याद होगा मोदी सरकार 2014 से पहले से, तो यहाँ पर काफी लोग जीडीपी पर फोकस करते थे, जीडीपी बढ़नी चाहिए, बढ़नी चाहिए। क्या आपको लगता है कि पिछले छह, छह सात वर्ष में बहुत ज्यादा बढ़ी है? मुझे नहीं लगता, क्योंकि आप अभी भी देखो तो जो जीडीपी की हमारी बढ़ोतरी है क्वार्टर क्वार्टर में आपको कितना देखने को मिलता है, सिक्स परसेंट, फाइव परसेंट। और पेंडेमिक के पहले भी अगर आप देखोगे तो जीडीपी में आपको गिरावट ही हो रहा था लगातार। तो ये कंसर्न बना हुआ है और जीडीपी में हम उतना बेहतर नहीं कर पाए हैं। और जीडीपी एक काफी इंपॉर्टेंट इंडिकेटर होता है। दूसरा जो इंडिकेटर होता है वो हम आते हैं unemployment के ऊपर। unemployment में किस तरह से परफॉर्मेंस किया है, देखो यहां पर यह बात क्लियर साबित हो गया है कि जो हाई unemployment रहा है जीडीपी देश के अंदर, वो सबसे बड़ा चैलेंज है। इनफैक्ट जीडीपी ग्रोथ से भी बड़ा चैलेंज इस समय अगर आप देखोगे तो देश में हाई unemployment का है। आप समय समय पर देखिए ना कितना ज्यादा ट्विटर पर कैंपेन हो गया, कभी कोई प्रोटेस्ट कर रहा है, स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं, एग्जाम्स को लेकर बहुत सारी चीजें हैं ऐसी जिसको लेकर लगातार प्रोटेस्ट जारी रहता है। और इंडियन पॉलिसी मेकर्स ने कहीं ना कहीं इसको मिसरेड किया है, मतलब जो unemployment क्राइसिस है उसके ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया। इसका मैं आपको प्रमाण बताता हूं। देखिए 2016 में जितने लोग एम्प्लॉयड थे, मैं 2016 की बात कर रहा हूं, पांच साल पहले जितने लोग एम्प्लॉयड थे उससे कम लोग एम्प्लॉयड हैं 2021 के अगस्त के महीने में। आप सोच के देखो 14 मिलियन पीपल कम एम्प्लॉयड हैं। देखो जनसंख्या तो बढ़ती जा रही है ना, तो ये संख्या बढ़नी चाहिए। बढ़ने के बजाय क्या हुआ है, 2016 के मुकाबले 2021 में जो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयड हैं वो कमी आई है उसमें। तो इसी से आप समझ सकते हो कि unemployment कितना बड़ा समस्या है देश के अंदर। और की पार्ट, मेन प्रॉब्लम क्या है इसमें, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि कोई सरकार या ऐसे, लेकिन इसका एक मेन जो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम आप देखोगे तो वो ये है कि जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है वो बहुत कम है। और कौन से लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन की मैं बात कर रहा हूं, वुमेन, फीमेल जो पार्टिसिपेशन है लेबर फोर्स में वो कहीं ना कहीं कम है। और हमारे देश की अगर 50% आबादी इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगी तो जाहिर सी बात है यहाँ पर आपको unemployment और बाकी चीजों की समस्या देखने को मिलेगी। और हम कितनी भी कोशिश कर लें हम इकोनॉमी को बेहतर नहीं कर सकते। जी हाँ, हम कितनी भी कोशिश कर लें जब तक female participation, labour force participation नहीं बढ़ेगा तब तक चीजें नहीं हो पाएगी। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा और भी कई पॉलिसी इंड्यूस्ड रीजंस हैं, जैसे कि जॉब रिलेटेड डिस्ट्रेस हो गया। यहां पर आप देखो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर जो जॉब्स हैं उसमें आप देख सकते हो कि number of people employed it has been reduced by almost half. जी हाँ, 2016-17 से अगर आप कंपेयर करो 2021-22 में, डिस्पाइट मेक इन इंडिया और बहुत सारे जो इनिशिएटिव लिए गए हैं उसके बावजूद भी यहां पर आपको कमी ही देखने को मिलेगी। इंडियन पॉलिसी मेकर्स ने कहीं ना कहीं जो लेबर इंटेंसिव सेक्टर्स हैं उसको इग्नोर किया है। मतलब टेक्नोलॉजी वगैरह लाना चाहिए सब ठीक है, लेकिन अगर लेबर इंटेंसिव सेक्टर नहीं रहेगा तो उसमें आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा और ये ऐसा ही देश के अंदर देखने को मिल रहा है। तो unemployment के बाद फिर समस्या आती है इन्फ्लेशन की। इन्फ्लेशन का क्या सिचुएशन है, एक अगेन ये भी एक बड़ी समस्या धीरे धीरे बनती जा रही है। अभी तक तो नहीं था, let me tell you, RBI और सरकार ने काफी अच्छा इनफैक्ट काम किया था पहले कुछ वर्ष में देखोगे, लेकिन अभी रिसेंटली अगर आप देखिए ना तो काफी बड़ा समस्या बनता जा रहा है। सेकेंड ईयर में यहां पर इन्फ्लेशन रेट काफी हाई हो गया है। और आ, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आप खुद देखिए, ये जो कुछ कुछ आप देख सकते हो यहाँ पर पिछले कुछ क्वार्टर से ये अचानक से आपको इन्फ्लेशन काफी हाई देखने को मिलेगा। ये डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन तो एकदम रिकॉर्ड स्तर पर चला गया, इसके ऊपर एक अलग से सेपरेट वीडियो भी बनाया था मैंने। सीपीआई इन्फ्लेशन अभी भी छह सात पर छह परसेंट जो कंफर्टेबल जोन है उसी के आसपास बना हुआ है, तो ये बन रहा है। आरबीआई एक्चुअल में क्या है ना कि इन्फ्लेशन कंट्रोल करना चाहती है, लेकिन वो बहुत ज्यादा कर नहीं पा रही है, क्योंकि रेपो रेट वगैरह आपको पता है उसमें अगर गिरावट किया जाएगा तो सॉरी गिरावट तो ऑलरेडी है, रेपो रेट कम है, अगर रेपो रेट में बढ़ोतरी की जाएगी तो हो सकता है वो ग्रोथ के ऊपर इंपैक्ट आएगा, जीडीपी वगैरह, क्योंकि रेपो रेट बढ़ेगा तो लोन का जो ब्याज दर है वो भी बढ़ेगा, कम बोरोइंग हो गई और इसकी वजह से इकोनॉमी पर इंपैक्ट आ सकता है। तो आरबीआई भी इसके इसमें फंस चुका है एक तरह से कि किस तरह से चीजों में किया जाए, देखना होगा आगे क्या पॉलिसी निर्णय आता है, बट ये भी एक कंसर्न है। इसके अलावा इनइक्वालिटी और पॉवर्टी, ये भी दिक्कत देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो ऑक्सफॉम की रिपोर्ट आई थी इनइक्वालिटी वायरस के नाम से, और उसमें क्लियरली बताया गया था कि कोविड की वजह से जो इनइक्वालिटीज हैं, वेल्थ, एजुकेशन, जेंडर, यहां पर उसमें आपको काफी बड़ा गैप देखने को मिल रहा है और कंसर्न्स और भी बढ़ते जा रहे हैं with regarding world inequality report, उसमें भी बताया गया था। और कोविड की वजह से क्या हुआ है, के शेप्ड रिकवरी की जब हम बात करते हैं तो जो लोग ऑलरेडी गरीब थे, उतने उनके पास रिसोर्सेज नहीं था, वो और ज्यादा नीचे चले गए हैं, और जिनके पास रिसोर्सेज था और चीजें बढ़िया थी वो ऊपर चलते गए हैं, तो जो गैप है वो और ज्यादा बढ़ता गया है, ये आपको देखने को मिलेगा। पॉवर्टी भी बढ़ी है। इसके अलावा जो हमने इंप्रूवमेंट देखा था 2004 से 11 के बीच में, वो इंप्रूवमेंट खत्म हो गया, क्योंकि कोविड की वजह से बहुत लोगों की नौकरी गई, प्रॉब्लम्स हुआ, और अगेन जो हमने सफलता हासिल किया था पॉवर्टी में, वो कहीं ना कहीं कोविड एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से कई लोग पॉवर्टी के नीचे चले गए हैं। लेकिन इनइक्वालिटी राइज हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि हमें वापस से सोशलिस्ट पैटर्न पर वैसा चला जाना चाहिए, वो एकदम बहुत ही बड़ा डिजास्टरस स्टेप होगा। हमें और ज़्यादा मार्केट रिफॉर्म्स और इन सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करना चाहिए। फिर फाइनली यहाँ पर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की अगर हम बात करें कि किस तरह के एक दो अगर हम एग्जांपल्स लें इकोनॉमिक रिफॉर्म से रिलेटेड, तो एक बहुत बड़ा डिसीजन आया था बैड बैंक से रिलेटेड। आपको पता है बैंकिंग सेक्टर काफ़ी स्ट्रेस से गुजर रहा था, स्पेशली कोविड के दौरान भी जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं वो बढ़ते जा रहे थे। इसको देखते हुए सरकार ने फाइनली डिसाइड किया कि बैड बैंक बनाया जाएगा, तो उनका जो एनपी है वो इसमें ट्रांसफर कर दिया जाएगा। इसको लेकर मैंने कई वीडियोस बनाए, आप उसको देख सकते हो। लेकिन इसके अलावा एक और बहुत बड़ा इकोनॉमिक रिफॉर्म आया था, वो था एयर इंडिया प्राइवेटाइजेशन को लेकर। मतलब इतना आसान नहीं था एयर इंडिया को प्राइवेटाइज करना, कई बार सरकार फेल हुई थी और बहुत बड़ा मुश्किल लग रहा था इसको हो पाएगा नहीं हो पाएगा, सरकार का काफ़ी रिसोर्सेज पैसा इसके अंदर जा रहा था, लेकिन फाइनली ये ये कहीं ना कहीं देखने को मिला है। जहां तक कंट्रोवर्सी की बात है, इकोनॉमिक फ्रंट में कंट्रोवर्सी देखने को मिलेगा regarding World Bank ease of doing business ranking. Bharat अच्छा परफॉर्म कर रहा था, लेकिन वर्ल्ड बैंक ने डिसाइड किया कि इसको बंद किया जाएगा, चाइना वगैरह की वजह से प्रॉब्लम अलग चल रहा था। फार्म लॉज आपको पता है ये एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्शियल, इससे बड़ा तो I don't think कि कोई होगा। 2021 में ये पूरा छाया रहा था कि लगातार प्रोटेस्ट किया जा रहा है फार्मर्स के द्वारा।
और फाइनली सरकार को इसको रिपेल करना पड़ा, हटाना पड़ा। और कुछ हद तक बताया जा रहा था कि ये रिफॉर्म अच्छा है, बेटर के लिए है, लेकिन जो भी है वो चीज़ें कहीं ना कहीं सरकार चीज़ों को समझा नहीं पाई फार्मर्स को, और ये हमें देखने को मिला। अभी भी आपको पता है फार्मर्स गारंटीड रिटर्न की बात कर रहे हैं, एमएसपी को कानून के तौर पर लाया जाए, लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या एमएसपी लाने से क्या भारत में जो फार्म डिस्ट्रेस है वो सुधर पाएगा? बहुत मुश्किल है ये प्रश्न, बट देखना होगा आगे किस तरह से चीज़ें टर्न आउट होती हैं। बट एक छोटा सा ओवरव्यू था, ब्रीफ था इंडियन इकोनॉमी को लेकर 2021 के रिगार्डिंग। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्या बता सकते हो कि which among the following country, इन चार में से कौन सा ऐसा देश है जो कि सबसे ज्यादा जो है कंज्यूमर है नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर का? ध्यान रखिएगा, नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर सबसे ज्यादा कहां यूज किया जाता है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। इसके अलावा UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपको डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.